नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं deled first semester के सेकंड पेपर की, जो कि हमारा है शिक्षण अधिगम के सिद्धांत। तो दोस्तों हम लोग बात कर रहे थे अति लघुत्तरीय प्रश्नों के सीरीज की। आज का हमारा पार्ट है पार्ट तीन। पार्ट एक और पार्ट दो अगर आपने नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पर प्लेलिस्ट दी है, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो दोस्तों बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। क्वेश्चन नंबर एक, गेज के अनुसार शिक्षण कौशल क्या है? तो दोस्तों गेज ने क्या कहा था? शिक्षण कौशल एक विशेष अनुदेशन क्रिया है जिसका प्रयोग अध्यापक अपनी कक्षा में करते हैं। किसने कहा था दोस्तों? ये गेज ने कहा था। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, दक्षता आधारित शिक्षण का क्या अर्थ है? तो दोस्तों दक्षता आधारित शिक्षण से तात्पर्य है दक्ष अध्यापकों द्वारा ऐसा शिक्षण जो छात्रों को ज्ञान के प्रति दक्ष बना सके। दक्षताओं का विकास तभी संभव है जब शिक्षार्थी किसी ज्ञान की इकाई को उस सीमा तक सीख ले कि वह अपने जीवन का अंग बन जाए, उसके जीवन का अंग बन जाए। क्या कहलाता है? दक्षता आधारित शिक्षण। अगले दोस्तों क्वेश्चन की बात करते हैं, दक्षता आधारित शिक्षण के उद्देश्य बताइए। तो दोस्तों क्या-क्या उद्देश्य होते हैं? ये होते हैं छात्रों को विषय विशेष में दक्ष बनाना, प्रतिस्पर्धा की भावना विकसित करना, ज्ञान को स्थायित्व प्रदान करना और शिक्षण के प्रति रुचि तथा सहयोग की भावना का विकास करना। किसके उद्देश्य हैं दोस्तों? दक्षता आधारित शिक्षण के उद्देश्य हैं ये। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, कौन सा शिक्षण सूत्र गेस्टाल्ट मनोविज्ञान पर आधारित है? तो दोस्तों कौन सा शिक्षण सूत्र है? पूर्ण से अंश की ओर। किस पर आधारित है? गेस्टाल्ट मनोविज्ञान पर आधारित है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, शिक्षण प्रविधि से आप क्या तात्पर्य, आप क्या समझते हैं? तो दोस्तों शिक्षण प्रविधि से आपका क्या अभिप्राय है, मतलब आप क्या समझते हैं? तो दोस्तों शिक्षण प्रविधि वास्तव में शिक्षण प्रक्रिया की शुरुआत है। शिक्षण कैसे हो, इसका उत्तर शिक्षण प्रविधि द्वारा ही प्राप्त होता है। पाठ्यवस्तु किसी समझ में आई और कितनी और अच्छे तरीकों से समझाई जा सकती है, इसका निर्धारण शिक्षण प्रविधि द्वारा ही किया जा सकता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, वर्णन विधि के तरीके लिखिए। तो दोस्तों वर्णन विधि के कौन-कौन से तरीके हैं? चित्र एवं मॉडलों द्वारा, भ्रमण द्वारा या करके या प्रयोग द्वारा वर्णन विधि के तरीके हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, व्याख्यान विधि के लाभ बताइए। तो दोस्तों व्याख्यान विधि के कौन-कौन से लाभ हैं, चलिए देखते हैं। जटिल व दुरूह विषय का ज्ञान, ठीक है, विषय का सरलीकरण, स्वाध्याय की भावना, पाठ के हर पहलू का ज्ञान, अधिकतम सूचना एवं तथ्यों का ज्ञान। किसकी लाभ है ये दोस्तों? व्याख्यान विधि के लाभ हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, गणित शिक्षण में उपयोग किन्हीं दो टीएलएम का नामोल्लेख करते हुए उनका उपयोग लिखिए। तो दोस्तों कौन-कौन से टीएलएम है? तीलियाँ। तीलियाँ का प्रयोग कर, कैसे करते हैं दोस्तों? गिनती सिखाने में, ठीक है, जोड़ बाकी सिखाने में, ठीक है, गिनती सिखाने में तीलियों का प्रयोग करते हैं। गोलियां को प्रयोग क्यों करते हैं? जोड़ सिखाने में।
बाकी मतलब माइनस करने में, ठीक है, जोड़ घटाना, गुणा सिखाने में किसके प्रयोग करते हैं? गोलियों का प्रयोग करते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, खेल पर आधारित दो शिक्षण प्रविधियों के नाम लिखिए। तो दोस्तों कौन कौन से शिक्षण प्रविधि है जो कि खेल पर आधारित है? देखिए हमने बताया था खेल विधि है, किंडरगार्टन विधि है, ठीक है, फ्रोबेल ने दिया था, मॉन्टेसरी विधि है, प्रोजेक्ट विधि और कौन सी विधि है? डाल्टन विधि। किस पर आधारित है दोस्तों ये? ये खेल पर आधारित है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, दक्षता आधारित शिक्षण विधि के दो सोपान लिखिए। तो दोस्तों कौन कौन से दो सोपान हैं? यह है पूर्ण तैयारी, उद्देश्य निर्धारण, सहायक सामग्री की व्यवस्था, विषय वस्तु का प्रस्तुतिकरण, नियम निर्माण का समन्वयीकरण। ये किसका दो सोपान है? ये दक्षता आधारित शिक्षण विधि के सोपान है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, उत्तम शिक्षण अधिगम सामग्री की दो विशेषताएँ लिखी है। तो दोस्तों दो विशेषताएँ कौन सी है? बिना लागत के प्राप्त सामग्री, अल्प लागत की सामग्री, एक से अधिक विषयों में प्रयोग और कौन सा है? एक से अधिक पाठों में प्रयोग। ये किसकी है? दो विशेषताएँ उत्तम शिक्षण अधिगम सामग्री की। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, शिक्षण अधिगम सामग्री को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? तो दोस्तों कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? या तीन भागों में वर्गीकृत किया गया है। कौन कौन से तीन भाग हैं? दृश्य सामग्री, श्रव्य सामग्री और दृश्य श्रव्य, दृश्य और श्रव्य सामग्री, ठीक है, ये तीन भाग है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, शिक्षण के संज्ञानात्मक क्षेत्र का बालक के किन क्रियाओं से संबंध होता है? तो दोस्तों किन क्रियाओं से संबंध होता है? बालक की जैविकी परिपक्वता से, वातावरण के सार्थक क्रिया से, अंतःक्रिया द्वारा ग्रहण करना और संतुलन। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, पुनर्बलन कौशल से क्या अभिप्राय है? तो दोस्तों पुनर्बलन शब्द अधिगम के मनोविज्ञान से लिया गया है। कहाँ से लिया गया है? अधिगम के मनोविज्ञान से लिया गया है। पुनर्बलन के अंतर्गत वे सभी क्रिया तथा तथ्य आ जाते हैं जिससे विवश होकर छात्राएं को क्रिया करनी पड़ती है। अध्यापक का आदेश, स्वयं की इच्छा, बड़ों का सम्मान, सामाजिक मर्यादा से प्रभावित होकर जो कार्य किए जाते हैं वे सभी पुनर्बलन के अंतर्गत आते हैं। पुनर्बलन आनंदवादी सिद्धांत पर आधारित है, जिसके अंतर्गत व्यक्ति वांछित व्यवहार को दोहराता है तथा अवांछित व्यवहार को दूर करता है। अतः पुनर्बलन सीखने की एक आवश्यक स्थिति है। पुनर्बलन में उन उद्दीपनों का प्रयोग करते हैं जिनके जिस, जिनके प्रस्तुतिकरण से अथवा हटने से किसी अनुक्रिया के होने की संभावना बढ़ जाती है। यह क्या है? यह पुनर्बलन कौशल है। अगले क्वेश्चन की दोस्तों बात करते हैं, शिक्षण की आगमन विधि से क्या अभिप्राय है? तो दोस्तों आगमन विधि किसे कहते हैं? आगमन मस्तिष्क की एक विशेष क्रिया है। यह क्रिया विशिष्ट वस्तुओं से निरीक्षण द्वारा व्यक्ति को सामान्य सत्य की ओर ले जाती है। इस प्रक्रिया में संवेदना, प्रत्यक्षीकरण, तर्क, निर्णय और सामान्यीकरण की आवश्यकता पड़ती है। संवेदना और प्रत्यक्षीकरण द्वारा विशिष्ट वस्तुओं का निरीक्षण किया जाता है। निरीक्षण करने के पश्चात तर्क के आधार पर हम किसी निर्णय पर पहुँचते हैं। यदि वह निर्णय हमें उपयुक्त लगता है तो इसी को हम एक सामान्य नियम बनाकर स्वीकार कर लेते हैं। इसी को क्या कहते हैं? सामान्यीकरण कहते हैं।
अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, बहुस्तरीय कक्षा शिक्षण किसे कहते हैं? तो दोस्तों ये किसे कहते हैं बहुस्तरीय कक्षा शिक्षण? बहुस्तरीय शिक्षण विधि का एक अभिप्राय एक ऐसे शिक्षण से जिसमें शिक्षक दो या दो से अधिक कक्षाओं के छात्रों को एक साथ बैठाकर उनकी व्यक्तित्व रुचियां, विभिन्नता, उपलब्ध अभिरुचि, मानसिक परिपक्वता को ध्यान में रखकर शिक्षण करता है, जिसके परिणाम स्वरूप सभी छात्र अध्ययनरत रहते हैं तथा अनुशासन बना रहता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, शिक्षण के किन्हीं दो उद्देश्यों को लिखिए। तो दोस्तों शिक्षण के कौन कौन से दो उद्देश्य हैं? सामान्य उद्देश्य और विशिष्ट उद्देश्य, ये दो शिक्षण के उद्देश्य हैं। सामान्य उद्देश्य में क्या क्या आता है? बालक को उसके जीवन से संबंधित उपयोग की ज्ञान प्राप्त देना, ठीक है, प्राप्त करना। शिक्षण का उद्देश्य बालक को सीखने के लिए प्रेरित करना, क्योंकि छात्र के प्रेरित न होने पर शिक्षण अधिगम उपयुक्त नहीं होगा। ठीक है, और विशिष्ट उद्देश्य में क्या आता है? विशिष्ट उद्देश्य वे उद्देश्य होते हैं जिन्हें अध्यापक कक्षा में निश्चित समय तथा निश्चित बच्चों को निश्चित ज्ञान प्राप्त करता है। अर्थात शिक्षक द्वारा 30 मिनट के कालांश में छात्रों को जो विषय से संबंधित ज्ञान प्राप्त प्रदान किया जाता है, जैसे शिक्षक महात्मा गांधी का पाठ पढ़ा रहा है, महात्मा गांधी के बारे में विशिष्ट जानकारी दे रहा है, यह क्या कहलाता है? विशिष्ट उद्देश्य कहलाता है। दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, संप्रेषण के प्रमुख घटकों के नाम उल्लेख कीजिए। तो दोस्तों संप्रेषण के कौन कौन से घटक हैं? तीन घटक होते हैं, प्रेषक, संदेश और ग्राही। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, सूक्ष्म शिक्षण से क्या तात्पर्य है? तो दोस्तों एलन ने क्या कहा था सूक्ष्म शिक्षण के बारे में? सूक्ष्म शिक्षण से अभिप्राय ऐसे शिक्षण प्रक्रिया के उस सरलीकृत लघु रूप से है जिसे थोड़े छात्रों वाली कक्षा के सामने अल्प समय में संपन्न किया जाता है, वो क्या कहलाता है? सूक्ष्म शिक्षण। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, शिक्षण के कोई दो उद्देश्य बताइए। तो दोस्तों कौन दो उद्देश्य हैं? मानसिक क्षमता का विकास और क्रियाशीलता का विकास। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, व्यक्तित्व संप्रेषण के दो लाभ बताइए। तो दोस्तों कौन कौन से दो लाभ हैं? ज्ञान प्राप्ति और सही भाषा तथा सही उच्चारण। किसके लाभ हैं दोस्तों? ये व्यक्तिगत संप्रेषण के। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, शिक्षण को दो प्रमुख शिक्षण सूत्रों के उल्लेख कीजिए। तो दोस्तों शिक्षण के दो प्रमुख शिक्षण सूत्र कौन कौन से हैं? सरल से जटिल की ओर और ज्ञात से अज्ञात की ओर। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, अन्वेषण विधि का अर्थ स्पष्ट कीजिए। तो दोस्तों अन्वेषण प्रवृत्ति का तात्पर्य शिक्षण की उस प्रवृत्ति से है जिसमें बालकों की खोज करने वाले स्थिति को रखकर बिना किसी विशेष निर्देशन एवं उन्हें स्वयं खोज या नवीन ज्ञान अर्जित करने का अवसर दिया जाता है। क्या कहलाता है? अन्वेषण विधि कहलाता है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, विज्ञान शिक्षण में सर्वाधिक उपयोगी शिक्षण विधि कौन सी है और क्यों है? तो दोस्तों कौन सी विधि है? प्रयोग प्रदर्शन अनुसंधान विधि है, क्योंकि यही बालक करके सीखता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, रुचिपूर्ण शिक्षण का प्रमुख उद्देश्य क्या है? तो दोस्तों बताइए क्या उद्देश्य है? रटने के बजाय सीखने पर बल, ठीक है, सीखने को आनंदमय बनाना, बालक के व्यक्तित्व का विकास करना, ह्रास और अवरोधन को रोकना, किसके प्रमुख उद्देश्य हैं? रुचिपूर्ण शिक्षण के। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, पाठ प्रस्तावना कौशल का क्या उद्देश्य है? तो दोस्तों क्या उद्देश्य है? जो कुछ विद्यार्थी जानते और समझते हैं उसी के माध्यम से नई बात अर्थात पढ़ाई जाने वाली विषय वस्तु को उसके साथ जोड़ देना प्रस्तावना का प्रमुख उद्देश्य है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, निरीक्षण विधि का शिक्षण से क्या महत्व है? दोस्तों यह मनोवैज्ञानिक प्रविधि है, इसका प्रयोग छात्रों की ज्ञानेंद्रियों को विकास करना होता है। ठीक है, इसका प्रयोग करके क्या है, छात्रों की जो ज्ञानेंद्रिय है उनका विकास करना होता है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, बहुउद्देशीय शिक्षण अधिगम सामग्री किसे कहते हैं? तो दोस्तों ऐसी शिक्षण सामग्री जो अनेक उद्देश्यों की पूर्ति करती है बहुउद्देशीय सामग्री कहलाती है। जैसे चार्ट, ग्राफ, मानचित्र आदि कक्षा में अनेक प्रयोगों से छात्रों को रंग भरने, कला बनाने एवं आकार आदि का ज्ञान होता है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, शिक्षण के अंतर्गत वर्णन विधि में किन किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए? तो दोस्तों वर्णन विधि के अंतर्गत शिक्षक को निम्न बातों का ध्यान रखना चाहिए। वर्णन विषय वस्तु पर आधारित हो, भाषा शैली सरल एवं स्पष्ट होनी चाहिए, वर्णन करते समय छात्रों के बौद्धिक स्तर का ध्यान अवश्य रहना चाहिए। ये क्या है, वर्णन विधि में किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, व्याख्यान विधि के दो लाभ बताइए। तो दोस्तों कौन कौन से दो लाभ हैं? स्वाध्याय की भावना का विकास, इस विधि से बालक को पाठ के हर पहलू का ज्ञान प्राप्त होता है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, शिक्षक शिक्षण में स्पष्टीकरण विधि के कोई दो लाभ लिखिए। तो दोस्तों कौन कौन से दो लाभ हैं? क्रमबद्धता एवं तार्किकता, प्रत्येक पहलू तथा बिंदु का ज्ञान। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, छात्र समूह में कार्य करके ही वास्तविक रूप से सीखते हैं, स्पष्ट कीजिए। तो दोस्तों कैसे सीखते हैं? समूह चर्चा विधि के अंतर्गत शिक्षण को अग्र बिंदुओं द्वारा प्रभावी बनाया जा सकता है। कौन कौन से अग्र बिंदु है? चर्चा का विषय स्पष्ट होना चाहिए, समूह का विभाजन छोटी छोटी इकाइयों में होना चाहिए, एक ही भाग एक ही भाषा का प्रयोग करना चाहिए और चर्चा के अंत में प्रश्न पूछकर मूल्यांकन किया जाना चाहिए। अगले दोस्तों क्वेश्चन की बात करते हैं, रुचिपूर्ण शिक्षण की कोई तीन विशेषता बताइए। तो दोस्तों तीन विशेषता क्या है? करके सीखने की इस विधि का रुचिपूर्ण तरीका अपनाना, आनंददायक शिक्षण पद्धति बनाना अपनाना, बालक में अंतर्निहित शक्तियों का सर्वांगीण विकास करना। दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, अपेक्षित अधिगम स्तर का निर्धारण क्यों किया जाता है? तो दोस्तों क्यों किया जाता है? विविध छात्रों की उपलब्धि स्तर की विषमताओं को दूर करना, छात्रों में समान शैक्षिक गुणवत्ता की प्राप्ति सुनिश्चित करना, शिक्षकों शिक्षकों के शिक्षण अधिगम की उपयुक्त विधि का चयन में सहायता करना। अगले और अंतिम क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, नियोजित शिक्षण के लाभ बताइए। तो दोस्तों नियोजित शिक्षण के क्या क्या लाभ हैं? शिक्षण उद्देश्यपूर्ण होता है, अधिगम क्रमबद्ध होता है और क्या है दोस्तों, श्रम एवं समय की बचत होती है। ठीक है, ये क्या है, नियोजित शिक्षण के लाभ है। दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए तथा अपने जितने सभी साथी हैं उनको सेंड कर दीजिए। धन्यवाद दोस्तों।